हेलो बड़ मारी बच्चों आइम पजीश मिष्टा यौर बालोजी फेकल्टी बैटा हम लोग नीट की क्लासिज में चैप्टर चल रहा था हमारा की स्ट्रेटिजी फॉर एंहांस्ट इन फूर्ड प्रोडक्शन ठीक है यह चैप्टर चल रहा है इसका आकरी का एक छोटा सा टॉपिक रह गया जिसको यह खतम करने के बाद ही हमारा चैप्टर खतम हो जाएगा तो ठीक है अब इदर देखें अब प्लांट टिशू कल्चर के बारे में आपने सब कुछ पढ़ लिया था बस आब इसका यूज कैसे कैसे कर सकते हैं और इसका क्या यूटिलाइजेशन हैं ठीक है और इसकी यूज क्या क्या मतलब पताऊब जिए कि कि अब कर दोंधर यह होता है कि अपको यह थोड़ा सा इसका कैप आप देखेंगे वाइट है लेकिन अगर यही एक तम में हूँ, अगर यह आइडेंटिकल होता, सब्सक्राइब दूसरे के क्या हो गया, यहां पर भी थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन फिर भी आप इसको कंसेडर कर सकते हैं, कि यह आइडेंटिक क्लियर होगा, तो आइडेंटिकल होने पर कोई भी माइक्रोब या और्गेनिजम का इतना सेम एक उसके जैसा इतना हूप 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 एक्जक्ट कॉपी अगर बढ़ा लें, तो आप उससे क्लोन बोतने हैं, और यह जब भी पॉसिब हैं, जब आप उसका एसेक्शल आप चैप्टर पढ़ चुके हैं, ठीक है, आपने 10th क्लास में पढ़ा है, और 12th क्लास में भी आपने पढ़ा था, प्लाट के केस में, और अनिमल के केस में भी, क्लियर हुआ, तो जब रिप्रड़क्शन कराते हैं, तो भी क्लोन बनता है, तो उसमें आपका एसेक्शल र और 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 गन कुछ भी ऐसा लेके, फिर हम उसका क्या करते हैं, कल्चर में उसके टिशू को बहुत सारे उसके नंबर को एक्सपेंड करते हैं, ठीक है, निट्रियंट ग्रोथ मेडिया इसको प्रॉवाइड बिडाते हैं, तो वही है, तो प्रोड़क्शन ऑफ थालेंड् प्रोट की टिशू करूं नगीडिव तो प्रोपर्टी स्क्राइड अगर उसके शेटर बिडानी करते हैं, तो यह वाक जो आण है जह थो जेज्ट क्या पॉइंट हुग और अंक्यूत नहीं ब्रकाइद्ट तो कि हम उसमें माईक्रो लेवल पर उसके जो टिशुव वगरा को यूज करके उनसे कल्चरिंग करके फिर नए ब्लांट को ग्रो करवाते हैं कि हम क्या करते हैं कि एक छोटे से थे पार्ट को लेके हजारों के संक्था में प्लांट बना लेते हैं धक्य प्लांट को मतलब क्या हुआ प्लांट है और यह वाला पॉर्चन इसका सड़ा हुआ यानि कि इन्फेक्टेड है किसी पैथोजन के थ्रू अब हमें प्लांट निकालना है कैसे कि उसमें किसी भी तरह की कुई बीमारी नहों इस फ्री प्लांट को बीमार बोधेस यानि कि इल प्लांट से उसमें क्या करना होता है कि हम उसके हल्दी पार्ट को चूज करते हैं तो चुछ प्लांट क्वाइब कोई सब्सक्राइब करने के उनमें प्रॉपर्टी होती है अग्याद सब्सक्राइब नहीं होती किसी और चीज की ग्रोध होती है SEL division होता रहता है इन वह प्लांट में लेकिन कुछ जगह पर रुक जाता है एक टाइम के बाद लेकिन मेरेश टेम वाली जगह पर नहीं रुकता है टिक है और एक लिम्टेड टाइम के बाद वह भी रुकते हैं लेकिन मतलब उनकी लाइफ ज्यादा अंगे टाइम तो मेरेश्टेम बाले केस में आ चुकी होगी है, से क्या होता है महां पर ऑकजिन और साइ्टोकाइन का क्या होता है? और जिनका दो आपको पता ही है कि यह टिप पर होते हैं और डार्क साइड एरिया में जादन का कंसेंट्रेशन होता है तो जैसे कि माली जी इधर से लाइट आ रही है तो इधर नहों के इसके बैक साइड में जैसे कि इस वाले पोर्शन में यहाँ पर ज्यादा होगा तो जब इनका polskiell ही रहता है और इन में rapidly cellavisons मतलब इननि से निकाल सकते हैं तो जैसे की जब इन दिविस्ट recommend कि तो उतना अधने से पेहले निकाल सकते हैं और जैसे कि जबी infection होगा वो जब stable protoplasm होगा तभी तो फिर वो डिवीजन करके फिर से एक नया cell होना देंगे तो फिर कैसे हो और पुराना वाला नीचे आ जाएगा और न्यू वन उपर पढ़ जाएगा तो यह एक method है कि आप tissue culture मतलब tissue culture के तुरू एक नए plant प्रोड्यूस कर सकते हैं या फिर डिराइव कर सकते हैं मतलब एक बीमार पॉधिस से भी अच्छी अच्छा plant या निगी healthy plant डिराइव कर सकते हैं उसे निकाल सकते हैं बहुत अच्छी फैसिलिटी है कि एक तो आप बहुत अच्छी फैसिलिटी है कि एक तो आप हजारों मसंख्या में बहुत इसलिटी प्लांटों ग्रो करवा सकते हैं और एक बीमार पॉधिस से भी एक healthy plant को आप अप्टेइन कर सकते हैं तो आज आपका इस चप्टर खताम होता बेटा नेक्स चप्टर जो भी स्टार्ट होगा वह अगली वीडियो में आपको पता जिल जाएंगा तब तक के लिए तेंग